Welcome to D Kumar life science classes, I am Dheerendra Kumar. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्लांट बायोटेक्नोलॉजी का, जो जिसको हम बोलते हैं Plant growth regulator या प्लांट ग्रोथ हार्मोन, या हम इसे बोलते हैं phytohormone बोला जाता है। ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जो जितने भी आपके एग्जाम होते हैं हर एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे नीट हो, नीट बायोलॉजी में इससे एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं रेगुलर, CSIR NET हो या, या आपके कोई भी कंपटीशन एग्जाम हो, हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन आपके राइज होते हैं। तो दोस्तों लास्ट तक आप वीडियो देखिएगा, आपका वेल कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा phytohormone से रिलेटेड। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। पहले हम लोग बात करते हैं कि Plant growth regulator, या हम बोल सकते हैं इसी को शॉर्ट में बोला जाता है क्या, PGR. इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, PGR. Plant growth regulator is also known as plant hormone, या we can say the phytohormone. अब देखा जाए Plant growth regulator को हम दूसरे नाम से बोलते हैं phytohormone, क्योंकि ये प्लांट के हार्मोन होते हैं जो नेचुरली अकरिंग होते हैं और सिंथेटिक सबस्टेंस भी होते हैं। Plant hormone are naturally occurring or synthetic substance that regulate various physiological process in plant. जितने भी आपके प्लांट होते हैं, जिस जो आपके जितने भी आपके फिजियोलॉजिकल प्रोसेस होते हैं ऑलमोस्ट उनको रेगुलेट करता है कौन, आपके plant hormone. These substance play a crucial role in control of plant growth, development and response to environmental stimuli. देखा जाए जो सबस्टेंस होते हैं इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है कि जो भी प्लांट के अंदर ग्रोथ होता है, डेवलपमेंट होता है और जो भी इन्वायरमेंटल स्टिमुलाई होते हैं इनके लिए बहुत ही क्या करता है, कंट्रोलिंग का काम करता है, बहुत इंपॉर्टेंट आपका होता है। They are present in very low concentration. देखिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग किसकी बात करें, हार्मोन की बात करें, जिनका कंसंट्रेशन क्या होता है, बहुत ही low concentration and act as a chemical signal between cell. देखा जाए किसी भी सेल के अंदर डेवलपमेंट ग्रोथ कब होगा, जब उनके अंदर क्या होगा, एक सिग्नल रिस्पॉन्स क्रिएट होगा। वो सिग्नल रिस्पॉन्स जो क्रिएट होगा तभी क्या होगा, सेल के अंदर डेवलपमेंट ग्रोथ या कोई भी इन्वायरमेंटल स्ट्रेस है उसके अगेंस्ट क्या करता है, एक रिस्पॉन्स क्रिएट करता है प्लांट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है केमिकल सिग्नल जो लो कंसंट्रेशन में क्या होता है, प्लांट के अंदर क्या होता है, प्रोड्यूस होता है। They are the several type of plant growth regulator with which having a specific function. जितने भी आपके Plant growth regulator होते हैं उनका क्या होता है कि स्पेसिफिक आपके function होते हैं। तो हम लोग अभी हम लोगों ने बात किया plant hormone act as a signal transduction. Signal transduction की हम बात करते हैं, जो भी एक्सटर्नल सिग्नल होते हैं उसको कन्वर्ट कर देते हैं किसमें, इंटरनल सिग्नल में, which turn cause one or more cellular response. देखा जाए जो भी एक्सटर्नल स्टिमुलाई है, ठीक है, जो भी एक्सटर्नल सिग्नल है उसको क्या करते हैं, सिग्नल ट्रांसडक्शन माने Plant Hormone क्या करते हैं, उसको इंटरनल सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं और जो भी आपके सेलुलर रिस्पॉन्स है उसको क्या करते हैं, आपके ऑपरेट करते हैं। According to their action they may be classify into into various categories. अब देखा जो भी आपके हार्मोन होते हैं जिनको हम लोग क्या करते हैं, डिफरेंट माने थ्री मेन कैटेगरी में हम लोग क्या करते हैं उसको आपको डिफ्रेंशिएट करते हैं इनटू थ्री कैटेगरी में। पहला हम लोग बात करते हैं प्लांट ग्रोथ प्रमोटर। देखा जो Plant Hormone जो होते हैं वो क्या होते हैं, कहीं ना कहीं आपके ग्रोथ प्रमोटर भी होते हैं, which induce cell division, elongation, differentiation and the formation of flower, fruit, seed like auxin, gibberellin and cytokinin. ये तीन हार्मोन आपके Plant Hormone ऐसे होते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लांट ग्रोथ प्रमोटर, जो क्या करते हैं प्लांट के अंदर डिफरेंशिएशन, इलोंगेशन, सेल डिवीजन में क्या करते हैं आपके इन्वॉल्व होते हैं। लेकिन कुछ हार्मोन होते हैं जो क्या होते हैं plant growth inhibitor. Plant growth inhibitor की बात करते हैं जो क्या करते हैं आपके जो भी आपके वेरियस जो function होते हैं are link to dormancy, abscission and various stress response. जो वेरियस स्ट्रेस रिस्पॉन्स में क्या करते हैं वर्क करते हैं, जैसे Abscisic Acid ABA बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन होता है। थर्ड की हम बात करते हैं Ethylene, गैसियस हार्मोन होते हैं, has inhibitory as well as growth promoting effect, जो क्या करते हैं इनहिबिशन का भी काम करेंगे और आपके प्रमोटर का भी जैसे वर्क करते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं Ethylene, जो गैसियस हार्मोन आपके होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन होते हैं। अब हम इनकी बात करते हैं, डिस्कवरी की बात करें, इनका हिस्टोरिकल अप्रोचेस की बात करें कि कौन से हार्मोन का कैसे कब क्या डिस्कवरी हुआ उसके बारे में बात करते हैं। तो auxin were the first growth hormone to be discover. देखा जाए Charles Darwin and Francis Darwin, इन्होंने सबसे पहले क्या किया, auxin हार्मोन को क्या किया इन्होंने ऑब्जर्व किया, auxin हार्मोन के बारे में क्या किया उन्होंने बताया। F W Went isolate auxin from the coleoptile of oat. Oat में क्या किया उन्होंने सबसे पहले डब्ल्यू एफ डब्ल्यू वेंट ने auxin को ओट में क्या किया सबसे पहले उसको आइडेंटिफाई आइसोलेट किया। E Kurosawa discover the gibberellic acid, इन्होंने जिबलिक एसिड हार्मोन को क्या किया फंगस में क्या किया सबसे पहले इसकी प्रेजेंस को आइडेंटिफाई किया। स्कोज ये सबसे पहले डिस्कवर किए auxin के बारे में उन्होंने बताया कि जो कैलस प्रोलिफरेशन होता है जो इंटरनोड रीजन में पाया जाता है वो किसके कारण होता है, आपके सप्लीमेंट कौन होता है, आपके auxin कारण होता है। और auxin को सप्लीमेंट में कोकोनट मिल्क या डीएनए एक्सट्रैक्ट या वैस्कुलर टिश्यू एक्सट्रैक्ट उन्होंने किया था auxin को। मिलर इन्होंने cytokinin को क्या किया आपको आइडेंटिफाई किया और उसको क्रिस्टलाइज किया। और लास्ट साइंटिस्ट जो आपके थे एच एच कोसिन, इन्होंने डिस्कवर किया आपके गैसियस सबस्टेंस को जो फ्रूट्स के रिपेनिंग में हेल्प होता है, जिसको उन्होंने बाद में बोला था क्या Ethylene. तो ये आपकी डिस्कवरी होती है कि कौन साइंटिस्ट का क्या कंट्रीब्यूशन रहा प्लांट ग्रोथ के स्टडीज में।
अब हम लोग बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट अब टॉपिक यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, वैसे सभी टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो अब हम लोग बात करते हैं Plant growth regulator के बारे में, वन बाय वन डिस्कस करते हैं उसके टाइप्स। सबसे पहला हार्मोन की हम लोग बात करते हैं दोस्तों, कौन सा हार्मोन है? auxin. देखा auxin का जो मेन function क्या है, function की बात करते हैं promote cell elongation, apical dominance and root initiation. देखा जाए प्रमोट करना सेल इलोंगेशन को, रूट इनिशिएशन में वर्क करना। अब इसके example की बात करें, कौन कौन से आपके auxin होते हैं, जैसे दो आपके, एक होता है नेचुरल प्रोड्यूस होता है और एक सिंथेटिक auxin होता है। जो नेचुरल जो auxin होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं इंडोल थ्री एस्टिक एसिड आई ए और इंडोल ब्यूटरिक एसिड, ये दो आपके जिसको बोलते हैं आई बी ए, ये दो आपके ऐसे auxin होते हैं जो क्या होते हैं नेचुरली होते हैं। जिसमें हम दो हार्मोन की बात करने चला हूं, माने सिंथेटिक auxin की बात करें, जैसे आपका N A A, N A A का बात हम बात करें naphthalene acetic acid and two four D, two four D का मतलब होता है two comma four di chlorophenoxy acetic, ठीक है, ये आपका इसको बोलते हैं टू फोर डी। ये दो आपके होते हैं जो क्या होते हैं सिंथेटिक auxin आपके होते हैं। अब इसका effect क्या है, पहला effect की बात करते हैं, promote flowering in plant like pineapple, flowering को क्या करना, प्रमोट करना। Help to initiate root rooting in stem cutting, जब भी हम लोग स्टेम कटिंग करते हैं तो रूट के फॉर्मेशन में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। Prevent dropping of fruit and leaf too early, ये इनका बहुत इंपॉर्टेंट करता है, वो प्रिवेंट करते हैं कि आपके फ्रूट को ड्रॉप होने पे भी क्या करते हैं उसको रोकते हैं। Promote natural detachment of older leaf and fruit, ये प्रमोट करते हैं नेचुरल डिटैचमेंट की बात करते हैं। Control xylem differentiation and help in cell division, ये इनका क्या होता है आपका effect होता है जो आपकी जाइलम डिफरेंशिएशन में और हेल्प करते हैं सेल डिवीजन में। अब इसका एप्लीकेशन क्या, auxin के एप्लीकेशन की बात करते हैं, यूज इन टिश्यू कल्चर। अब टिश्यू कल्चर की बात करते हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट आपका ये टॉपिक होता है, हम लोग डिस्कस कर, कर चुके हैं ऑलरेडी वीडियो में। Root of cutting, controlling fruit development, ये क्या काम होता है, ये auxin का काम होता है। Use for plant propagation, plant के प्रोपोगेशन के लिए भी क्या है auxin इंपॉर्टेंट रोल होता है। टू इंड्यूस पार्थनोकार्पी, पार्थनोकार्पी का हम बात करते हैं, the production of fruit without fertilization, जो फर्टिलाइजेशन के पहले माने बिना फर्टिलाइजेशन क्या हो जाए फ्रूट का डेवलपमेंट हो जाए, उसको क्या होता है पार्थनोकार्पी। तो auxin क्या करता है, इसको इंड्यूस करता है। Two comma four D is widely use as a herbicide to kill the dicotyledon weed, जो डाइकोटिलिडन वीड होते हैं उनको क्या करता है टू फोर डी क्या कर देगा, किल कर देता है। Use by gardener gardener to keep lawn weed free. अब वीड फ्री, जैसे यदि आपके लान में वीड का डेवलपमेंट ज़्यादा हो रहा है तो वहाँ पे टू फोर डी हम लोग यूज करते हैं तो क्या करता है वीड फ्री कर देता है आपके पूरे गार्डन को।
ये हार्मोन की बात हो रही है। सेकंड जिबलिन बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। इसका function क्या है दोस्तों? Stimulate stem elongation, seed germination and flowering, इसका मेन function होता है। अब इसकी बात करते हैं, there they there exist more than 100 gibberellin obtained from the variety of organism from fungus to higher plant. अब देखा जाए फंगस से हायर प्लांट की बात करते हैं, more than one one hundred gibberellin hormone क्या किए गए थे आपके आइडेंटिफाई किए। दे आर ऑल एसिडिक, जितने भी जिबलिन आपके हार्मोन होते हैं दे आर एसिडिक। जैसे G A one, G A two, G A three, ये आपके डिफरेंट डिफरेंट क्या होते हैं आपके जिबलिन होते हैं, जिसमें जी ए थ्री सबसे पहले क्या किया गया था आपको डिस्कवर किया था। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि which of the following gibberellin hormone first discover, तो दोस्तों क्या बताएंगे, जी ए थ्री पे टिक कर देंगे आप। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका effect क्या है दोस्तों? Increase the axis length in plant such as grapes. जैसे बात करते हैं ये एक्सिस लेंथ को क्या करता है आपको इंक्रीज करता है कौन, आपका जिबलिन हार्मोन। डिले सेंसेशन मतलब एजिंग को क्या करता है, डिले करता है इन फ्रूट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Help fruit like apple to elongate and improve their shape, ये उसके एप्पल के इलोंगेशन से लेकर के उसके शेप को भी क्या करता है आपको इंप्रूव करता है, हेल्प करता है। एप्लीकेशन क्या है? इंप्रूव फ्रूट साइज, जो भी आपके फ्रूट की साइज होती है उसको इंप्रूव करता है। ब्रेक डोरमेंसी इन सीड, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनहेंस ओवरऑल प्लांट ग्रोथ, जो भी प्लांट ग्रोथ होते हैं उसका ओवरऑल डेवलपमेंट करता है। एंड लास्ट की बात करते हैं help to promote bolting. Bolting का मतलब होता है sudden growth of a plant just before flowering. जैसे कैबेज और बीट की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं क्या करता है, प्रमोट करता है बोल्टिंग को, इसको क्या बोलते हैं, जिबलिन। थर्ड की बात करते हैं cytokinin, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। इसका मेन function क्या है? Promote cell division, shoot and root development and delay senescence, माने सेंसेशन को क्या करता है, वो डिले करता है। example की बात करें इसका, सेवरल नेचुरल जो होते हैं जैसे जिएटिन, सिंथेटिक की बात करते हैं सिंथेटिक cytokinin, ये आपके क्या होते हैं, cytokinin आपके होते हैं जो आपके जिएटिन का हम लोग example आप बहुत बार पूछा जाता है आपके एग्जाम में जिएटिन। effect क्या है? Help in formation of new leaf and chloroplast. देखा जाए cytokinin यदि हम लोग एलिमिनेट कर दें तो क्या हो जाएगा, न्यू लीफ का डेवलपमेंट, मतलब क्या है प्लांट में न्यू लीफ के फॉर्मेशन में cytokinin का बहुत ही रोल होता है और और क्लोरोप्लास्ट के डेवलपमेंट में भी हेल्प करता है। नेक्स्ट बात करते हैं promote lateral shoot growth and adventitious shoot formation. देखा जाए शूट ग्रोथ की बात करें, लेटरल शूट ग्रोथ की या एडवांटेटियस शूट फॉर्मेशन में, तो इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। हेल्प ओवरकम एपिकल डोमिनेंस, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
Promote nutrient mobilization which in turn help delay leaf senescence, ये बहुत बड़ा आपका effect होता है। एप्लीकेशन की बात करते हैं, use to induce shoot formation in tissue culture. जब हम लोग टिश्यू कल्चर करते हैं तो उसमें इसका मेन वर्क होता है शूट फॉर्मेशन में। Delay ageing in harvested crop and promote overall plant growth, जो पूरे प्लांट ग्रोथ के लिए क्या होता है आपके इंपॉर्टेंट होता है। ठीक, नेक्स्ट हम लोग बात करें बहुत इंपॉर्टेंट आपका हार्मोन है Abscisic Acid, जिसको बोलते हैं क्या, ABA. Abscisic acid mostly act as a antagonistic to gibberellic acid. जो Gibberellins एसिड होता है उसके अगेंस्ट माने एंटागोनिस्टिक होता है कौन, Abscisic Acid. ये बहुत बार पूछा गया है कि कौन से Plant Hormone होते हैं जो Gibberellins एसिड के क्या होते हैं, एंटागोनिस्टिक होते हैं। तो दोस्तों किस पे टिक करेंगे आप लोग, Abscisic Acid पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसका मेन function क्या है, रेगुलेट स्टोमेटल स्टोमेटा को आपकी closing, seed dormancy and stress response, इसका मेन function होता है, बहुत इंपॉर्टेंट function है। चाहे स्टोमेटा के हम आपकी क्लोज की बात करें उसमें Abscisic Acid का बहुत इंपॉर्टेंट रोल आपका होता है। Effect क्या है, रेगुलेट एब्सिशन एंड डॉर्मेंसी, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनहिबिट प्लांट ग्रोथ, जो भी आपके प्लांट ग्रोथ है उनको इनहिबिट करता है। मेटाबॉलिज्म एंड सीड जर्मिनेशन को इनहिबिट करता है abscisic acid. Stimulate closure of stomata in the epidermis, जो एपिडर्मिस में जो स्टोमेटा है उसको क्लोज करने, आपके क्लोज को स्टिमुलेट करता है। It increase the tolerance of the plant of different kind of stress, जैसे जितने भी प्रकार के स्ट्रेस होते हैं उनकी क्या करता है, प्लांट के अंदर वो टॉलरेंस पावर जनरेट करता है। इस नाते क्या बोलते हैं इसको, Abscisic Acid को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, stress hormone. क्या बोलते हैं दोस्तों, stress hormone में पूछा गया stress hormone का नाम क्या है। ठीक है, important for seed development and maturation, seed के डेवलपमेंट मैचुरेशन में भी इनका इंपॉर्टेंट रोल होता है। It induce dormancy in seed and help them withstand desiccation and other unfavourable growth factor. तो ये कहीं ना कहीं इंड्यूस करते हैं डोमिनेंसी इन सीड पे। एप्लीकेशन क्या है दोस्तों, use in control water loss during drought. जब कभी ड्रॉट होता है, सूखा पड़ता है, तो ये क्या करते हैं, वाटर लॉस को कंट्रोल करते हैं। Induce seed dormancy, seed dormancy को भी इंड्यूस करते हैं। एंड स्ट्रेस मैनेजमेंट, ये स्ट्रेस मैनेजमेंट में क्या है, इनका बहुत इंपॉर्टेंट क्या होता है आपका रोल होता है। नेक्स्ट हार्मोन की बात करते हैं Ethylene, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। Ethylene का मेन function क्या है, हम function की बात करें तो रेगुलेट फ्रूट रिपेनिंग, ये बहुत पॉपुलर आपका वर्ड है कि जो आपका Ethylene जो आपका गैसियस हार्मोन है जो क्या करता है, फ्रूट रिपेनिंग में हेल्प करता है। Leaf and flowering sensation and response to stress, माने स्ट्रेस के अगेंस्ट भी क्या करता है, रिस्पॉन्स करता है। Effect की बात करते हैं, Affect horizontal growth of seedling and swelling of the axis in dicot seedling. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो डाइकॉट में क्या करता है सीडलिंग में, उसमें स्वेलिंग का काम करता है। Promote abscission and secession of leaf and flower, बहुत इंपॉर्टेंट है। Enhance respiration rate during ripening of fruit, जब फ्रूट की रिपेनिंग होती है उस समय क्या करता है, आपके रिस्पिरेशन को क्या करता है, इंक्रीज करता है। ना तो इसको हम लोग this phenomena known as respiratory climatic उसको बोला जाता है। Increase root growth, root hair formation and also help in increase their absorption of surface area. Surface area के एब्जॉर्प्शन में भी क्या करता है, आपको इंक्रीज करता है। अब इसका मेन एप्लीकेशन क्या है, use in control atmosphere storage, fruit ripening and promote flowering in the same some plant. Some plant में क्या करता है, फ्लावरिंग में भी क्या करता है, लेकिन इसका मेन function की बात करते हैं फ्रूट रिपेनिंग में कर, करता कौन, Ethylene. नेक्स्ट हार्मोन की हम लोग बात करते हैं Brassinosteroids हार्मोन। ये बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है, इसको बहुत कम लोग जानते हैं जो phyto hormone में पढ़ते हैं लोग। लेकिन अब इसका function की बात करें, promote cell expansion, cell expansion को क्या करता है, प्रमोट करता है। Vascular differentiation and stress response. यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए promote cell expansion, vascular differentiation and stress response के लिए कौन सा हार्मोन होता है, तो दोस्तों क्या नाम बताएंगे आप, Brassinosteroids हार्मोन। इसका एप्लीकेशन क्या है, use in enhance crop yield, जो क्रॉप यील्ड के इनहेंस को बढ़ाता है। Improve stress tolerance and promote overall growth, माने ओवरऑल ग्रोथ में भी क्या करता है, इसका आपको हेल्प करता है कौन, आपका हार्मोन। Jasmonate, Jasmonate हार्मोन आपका होता है, it involve in response to herbivory pathogen attack and stress. अब देखा जाए जब कभी होता है जब हमारे प्लांट में पैथोजन अटैक होते हैं तो उसमें जो वर्क करता है Jasmonate, ये हार्मोन क्या करता है, उसके इन्वॉल्व होता है उसके रिस्पॉन्स के लिए। एप्लीकेशन की बात करें, use in induce plant defence mechanism. इसका मेन होता है जब कोई भी इंसेक्ट उसके ऊपर अटैक करता है तो क्या करता है, वो डिफेंस मैकेनिज्म का काम करता है। किसके against, mainly pathogen and pest के अगेंस्ट क्या करता है आपको ये वर्क करता है। बहुत इंपॉर्टेंट आपके क्या है, आपका हार्मोन है, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन में पूछा जाता है। नेक्स्ट हार्मोन की बात करें, Salicylic Acid, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। Signal molecule for defence against biotic stress. देखा जाए जब कोई भी बायोटिक स्ट्रेस होता है तो उसके अगेंस्ट वर्क करता है कौन, ये हार्मोन वर्क करता है, जिसको क्या बोलते हैं, Salicylic Acid. इसका एप्लीकेशन क्या है, use in induce systematic acquired resistance and enhance plant immunity against pathogen. किसी भी पैथोजन के अगेंस्ट क्या करता है, प्लांट इम्यूनिटी को भी क्या करता है, आपको इनहेंस करता है। नेक्स्ट बात करते हैं पॉलीएमाइन, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है पॉलीएमाइन। पॉलीएमाइन की बात करते हैं, इसका मेन function क्या है, cell division, differentiation and stress response. इसका मेन होता, होता है कौन, पॉलीएमाइन। इसका example की बात करें, पॉलीएमाइन के example क्या हो सकता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्यूट्रीसाइन, साइन या स्पर्मिडी, स्पर्मिडाइन या स्पर्माइन। ये आपके क्या होते हैं, आपके पॉलीएमाइन क्या होते हैं आपके, जिनका इंपॉर्टेंट रोल क्या होता है सेल डिवीजन में। और उनका और &application क्या है, use in tissue culture, stress mitigation and enhance plant tolerance to environmental challenge. जो भी इन्वायरमेंटल चैलेंजेज होते हैं, यदि हम पॉलीएमाइन हार्मोन यूज करते हैं, केमिकल यूज करते हैं, तो कहीं ना कहीं क्या करेगा वो आपके जो भी इन्वायरमेंटल चैलेंज है उससे क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। तो ये आपके क्या होते हैं, Plant Hormone होते हैं दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है। अब इसमें देखा जाए, अगेन मैं इसका समरी के हम यहाँ डिस्कस कर लें। अब हार्मोन की हम बात कर रहे हैं तो कितने टाइप के हो गए, दो टाइप के। एक, एक हार्मोन कौन सा होता है, Plant growth promoter, और दूसरा क्या होता है, Plant growth inhibitor. एक हार्मोन होगा तो प्रमोशन काम करेगा और एक हार्मोन क्या करेगा, इनहिबिशन का काम करेगा, माने promote cell division, cell enlargement, flowering, fruiting and seed formation. एक हार्मोन होगा जो इनहिबिट करेगा ग्रोथ को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे auxin की बात करें, Gibberellins की बात करें, cytokinin की बात करें, Abscisic Acid की बात करें और Ethylene, ये दो आपके पार्ट हैं। अब यहाँ पे हम बात करें इसकी डिस्कवरी बात करें, auxin कौन डिस्कवर किया था, चार्ल्स डार्विन, और उनके जो सन थे फ्रांसिस डार्विन। इन्होंने कौन, ये Gibberellins हार्मोन को कौन किया था, कुरोसावा, इन्होंने डिस्कवर किया था। स्क्यूज ने डिस्कवर किया था cytokinin. और Abscisic Acid की बात करें, थ्री इंडिपेंडेंट रिसर्चर ने उसको डिस्कवर किया था। और Ethylene डिस्कवर किया था ग्रुप ऑफ कोसिन ने, कोसिन साइंटिस्ट उनके ग्रुप ने पूरा डिस्कवर किया था। अब auxin कितने टाइप के होते हैं, तो बोला गया I A A, I B A, N A A and two four D, I A A and I B A, ये नेचुरल auxin है, और टू आपके क्या है, सिंथेटिक है। यहाँ पे हम बात करें वन हंड्रेड आपके वैरायटी क्या है आपके हार्मोन है Gibberellins के, जिसमें आप सभी एसिडिक होते हैं, जैसे G A one, G A two, G A three, ये सब होते हैं। ये टाइप इनके नेचुरल क्या है, जी एटीन है cytokinin के, और सिंथेटिक की बात करते हैं cytokinin. ये आपके क्या होते हैं हार्मोन। इनका effect की बात करते हैं, effect देखा जब आपके effect की बात करते हैं, promote flowering, initiate root cut Stem cutting. इनका effect की बात करते हैं, increase axis length, delay senescence in fruits, help fruits elongate and improve their shape, बहुत इंपॉर्टेंट है। इनका effect क्या है, aid in formation of new leaf chloroplast, promote lateral shoot development, shoot growth, adventitious shoot formation, cytokinin का वर्क होता है। इनका effect क्या है, regulate abscission and dormancy, inhibit plant growth, metabolism and seed germination. इनका आप increase stress tolerance, help in seed development and maturation, induce seed dormancy. इनका मेन आपका effect क्या होता है, इनका Ethylene की बात करें, इनका मेन आपका effect आपका होता है आपके फ्रूट्स के रिपेनिंग की बात करते हैं, रेस्पिरेशन रेट को भी क्या करते हैं आपको इंक्रीज करते हैं, इनहेंस करते हैं, increase root growth and root hair formation, बहुत इंपॉर्टेंट का रोल आपका होता है। ठीक, इनका हम बात करें effect की बात करें, आपके प्रिवेंट करना फ्रूट्स फॉर्मेशन के, promote abscisic old and help in cell division and cell control differentiation. इसमें क्या होता है, increase sugar cane yield by the length of stem की बात करते हैं। इसमें delay leaf senescence, promoting metabolism of nutrient, help withstand critical and growth factor. ये सब आपके क्या होते हैं, इनके एप्लीकेशन होते हैं, वेल नोन हम लोग एप्लीकेशन लास्ट अभी हम लोगों ने डिस्कस किया है। डॉर्मेंसी आपसे आपके प्रमोट करते हैं, बूस्ट करते हैं आपके फ्रूट्स के रिपेनिंग में, इनका आपके क्या होते हैं इंपॉर्टेंट रोल। अब देखा जाए यहाँ पे हमने जो स्ट्रक्चर यहाँ पे एक शो किया है, देखा जाए प्लांट के जर्मिनेशन से हम लोग बात करें, फ्रूट के रिपेनिंग तक की बात करें, तो इसमें देखा जाए ये सभी आपके क्या होते हैं, हार्मोन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। Thank you दोस्तों, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे प्लांट बायोटेक्नोलॉजी के अनदर आपके वीडियो आपको जल्दी आपको अवेलेबल हो जाएंगे। आप लोग लास्ट तक वीडियो देखा, thank you. और कोई भी क्वेश्चन हो तो D Kumar life science classes at the rate of Gmail पे आप हमको मेल कर सकते हैं, तुरंत आपको ऑन स्पॉट आपको आंसर मिलेगा। वीडियो आप से और लोगों को शेयर करें, सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब ना क्यों तो आप हमको या आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करेंगे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, डायरेक्टली आप हमसे कॉन्टैक्ट हो सकते हैं। Thank you, all the best.